Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका Botany का क्वेश्चन नंबर फोर आ जाएगा, ठीक है। Botany का आपका क्वेश्चन नंबर फोर जो कि आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है आपका Botany का, और आपका यहाँ पर हो जाएगा Bsc 2nd semester, ठीक है, Bsc 2nd semester. तो इसमें जानेंगे कि आपसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। अगर इस तरह से आपका क्वेश्चन आ जाए तो आपने आंसर में क्या लिखना है, किस तरह से लिखना है, वो सब हम इसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। कह रहा है नामांकित चित्रों की सहायता से क्या करना है, आपको ऐसे चित्र बनाना है, उसके सभी भागों को क्या करना है, नाम लिखना है, ठीक है। तो उसको कहते हैं नामांकित चित्र की सहायता से पाइनस, पाइनस क्या होता है आपका, जिम्नोस्पर्म के जीवन चक्र का क्या करना है, आपने वर्णन करना है, ठीक है। पाइनस के जीवन चक्र का वर्णन करना है। चित्र आपने क्या देना है, नामांकित चित्र की सहायता से, ठीक है। Give an illustrated account of the life history of Pinus. या और आपसे या इसी सवाल को कुछ इस तरह से पूछ सकता है कि पीढ़ी एकांतरण को परिभाषित कीजिए, ठीक है। पीढ़ी एकांतरण मतलब जो नई जनरेशन आती है, ठीक है, उसको हमें बताना है। केवल नामांकित चित्रों की सहायता से पाइनस के जीवन चक्र में इसे स्पष्ट कीजिए। जो पीढ़ी एकांतरण होता है या लाइफ साइकिल, मतलब जो नई नई पीढ़ियां आती हैं उनको कहते हैं पीढ़ी एकांतरण, ठीक है। तो आपने ये बताना है कि पाइनस में किस तरह से ये होता है, ठीक है। Define the alternation of generation, explain in the life cycle of the, क्या पूछ रहा है, Pinus with the help of a labelled diagram only, ठीक है। आपको एक चित्र की सहायता से ये बताना है। तो यानी कि पाइनस में आपने क्या बताना है, जीवन चक्र बताना है। तो चलिए बात करते हैं पाइनस के जीवन चक्र की, ठीक है। तो पाइनस में अगर जीवन चक्र पूछ लिया जाए, ठीक है, नामांकित चित्र की सहायता से, तो आपने क्या बताना है। सबसे पहले आंसर में लिखना है कि जो आपका पाइनस होता है, ठीक है, पाइनस प्लांट्स कैसे होते हैं, मोनोइसियस होते हैं, ठीक है, मोनोइसियस यानी कि ये आपके द्विलिंगी या उभयलिंगी होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं, मोनोइसियस, इनको कहते हैं हम द्विलिंगी, ठीक है, द्विलिंगी या उभयलिंगी, उभयलिंगी। तो ये द्विलिंगी या उभयलिंगी आपके वो पौधे होते हैं जिनमें एक ही पेड़ पर, ठीक है, किस पर, एक ही पेड़ पर आपके नर और मादा दोनों जननांग पाए जाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं, उभयलिंगी या द्विलिंगी कहते हैं, ठीक है। एक होता है आपका डायोसियस, वो आपका एक लिंगी होता है, यानी कि एक पौधे पर एक आपका जनन अंग होगा, दूसरे पौधे पर दूसरा, ठीक है। एक पौधे पर मेल अंग, मेल जनन अंग है, दूसरे पौधे पर कैसा होगा आपका फीमेल, ठीक है। तो इस तरह के पौधे आपके क्या कहलाते हैं, मोनोइसियस, ठीक है। कैसे, द्विलिंगी, यानी कि एक ही पौधे पर आपका फीमेल और मेल दोनों जो है रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो है पाए जाते हैं, ठीक है। और ये कैसे होते हैं, हेट्रोस्पोरस, यानी कि इसमें जो बीजाणु होते हैं वो कैसे होते हैं, हेट्रोस्पोरस होते हैं, ठीक है, या विषम बीजाणु हम इनको कह सकते हैं। क्या कहते हैं, विषम बीजाणु।
विषम बीजाणुक जो है ये होते हैं, ठीक है। कह रहा है रिप्रोडक्टिव रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स मेल कोन तथा फीमेल कोन होते हैं। अब इनके जो रिप्रोडक्टिव या जनन अंग होते हैं वो कौन कौन से होते हैं? एक तो आपका मेल कोन होता है, दूसरा कौन सा होता है आपका फीमेल कोन। तो मेल कोन आपका कैसा होता है? क्लस्टर में विकसित होता है। जो आपका मेल कोन होता है वो कैसा होता है आपका? क्लस्टर में विकसित होता है, ठीक है, या समूह में विकसित होता है या गुच्छों में विकसित होता है, ठीक है। क्लस्टर आपका क्या होता है? समूह टाइप या गुच्छे मान लो, ठीक है। तो इस तरह से आपका जो है मेल कोन विकसित होता है, ठीक है, समूह में मान लो। इस तरह से आपका जो मेल कोन है उसमें कुछ इस तरह से आपके जो है स्पोर्स भरे होंगे, ठीक है, माइक्रोस्पोर्स। कह रहा है फीमेल कोन लार्जर होता है, ठीक है, कैसा होगा आपका? बड़ा होगा और कैसा होगा? कठोर होगा और आपका कैसा होगा? टफ, ठीक है, बड़ा कठोर और आपका कैसा होगा? टफ, ठीक है, या कड़ा हम इसको कह सकते हैं, बड़ा कठोर जो है होता है आपका जो है क्या? फीमेल कोन। यह है आपका मे फीमेल कोन जो है लॉन्ग और ब्रांचेस, क्या होता है? लॉन्ग और ब्रांचेस पर क्या होता है? ड्वार्फ शॉट के स्थान पर डेवलप होते हैं। जो आपके फीमेल कोन होते हैं वो कहाँ पर होते हैं? लॉन्ग ब्रांचेस पे, ठीक है, लंबी शाखाओं के जो है ड्रॉप शूट पर, ठीक है, किस पर? ड्रॉप शूट पर या छोटे तनों पर जो है ये विकसित होते हैं, ठीक है। प्रत्येक इसमा प्रत्येक मेल कोन में आपका क्या होता है? सेंट्रल एक्सिस पर माइक्रोस्पोरोफिल होता है। क्या होता है? प्रत्येक मेल कोन के सेंट्रल एक्सिस पर, किस पर? केंद्रीय अक्ष पर क्या होता है? माइक्रोफिल होता है। क्या होता है? माइक्रोफिल, जिसमें आपके माइक्रोस्पोर्स पाए जाते हैं उसे कहते हैं माइक्रोफिल कहते हैं, ठीक है। ये कैसा होता है? स्पाइरली अरेंज्ड होता है, यानी कि स्पाइरल में लगा रहता है। प्रत्येक माइक्रोस्पोरोफिल के दो भाग होते हैं। कितने? माइक्रोस्पोरो स्पोरोफिल जो है वो आपका दो भागों में बटा रहता है। नंबर एक क्या होता है आपका? स्टॉक, एंड सेकंड क्या होता है आपका? फर्टाइल पार्ट, ठीक है। क्या होता है आपका? स्टॉक और फर्टाइल पार्ट, ठीक है। स्टॉक जैसे डंठल, डंठल नुमा संरचना, ठीक है। और आपका जो फर्टाइल पार्ट होता है वो क्या होता है आपका? उपजाऊ, या इससे मतलब आपका जो है जनन होता है, ठीक है। ये कैसा होता है आपका? उपजाऊ भाग होता है, ठीक है, ठीक। यानी कि जो आपका ये फर्टाइल पार्ट होता है यही जाके आगे रिएक्शन फर्टिलाइजेशन करता है, ठीक है। कह रहा है जिसके लोअर साइड पर यानी कि निचली सतह पर क्या होता है? दो माइक्रोस्पोरेंजिया होते हैं, ठीक है। किसके? जिसके निचली सतह पर क्या होते हैं आपके? दो छोटे छोटे स्पोरेंजिया, जिन्हें माइक्रोस्पोरेंजिया कहते हैं, अटैच्ड रहते हैं, ठीक है, या माइक्रोस्पोरेंजिया जो है जुड़े रहते हैं। माइक्रोस्पोरेंजियम में माइक्रोस्पोर मदर सेल होते हैं। अब आपके जो माइक्रोस्पोरेंजिया या माइक्रोस्पोरेंजियम होता है इसमें क्या होता है आपका? माइक्रोस्पोर मदर सेल, क्या होते हैं आपके? माइक्रोस्पोर यानी कि लघु बीजाणु मातृ कोशिका होती हैं, ठीक है। क्या होते हैं? लघु बीजाणु मातृ कोशिका होती हैं। कह रहा है जिनसे मियोसिस द्वारा माइक्रोस्पोर या पॉलन ग्रेन प्रोड्यूस होता है, जिनसे क्या होता है? मियोसिस, इनमें क्या होगा आपका? अर्धसूत्री विभाजन होता है। कैसा होता है आपका?
अर्धसूत्री विभाजन होता है, ठीक है, अर्धसूत्री विभाजन, जिससे क्या होता है, अर्धसूत्री विभाजन से आपका क्या बनता है, माइक्रोस्पोर बनता है या लघु बीजाणु बनता है, ठीक है, या पॉलन ग्रेन, या पॉलन ग्रेन्स मीन्स क्या होता है आपका परागकण, क्या होते हैं आपके परागकण बनते हैं, जो कि आपके कैसे होते हैं, बहुत छोटे छोटे होते हैं, ठीक है। तो ये लघु बीजाणु या पॉलन ग्रेन्स ये आपके क्या होते हैं, मेल ऑर्गन होते हैं, ठीक है, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं, ठीक है। कह रहा प्रत्येक फीमेल, फीमेल कोन में, अब क्या है आपका फीमेल कोन में आपका क्या होता है, सेंट्रल एक्सिस पर, ठीक है, यानी कि केंद्रीय अक्ष पर कई टफ मेगा स्पोरोफिल, ठीक है, क्या होते हैं इसमें मेगा स्पोरोफिल। अभी क्या था आपका माइक्रो स्पोरोफिल, ठीक है, तो ये कैसे होते हैं आपके मेगा स्पोरोफिल स्पायरली अरेंज्ड होते हैं, ये भी आपके कैसे होते हैं, स्पायरली अरेंज्ड होते हैं, ठीक है। तो मेगा स्पोरोफिल की बात करें तो इसमें क्या होता है आपके बड़े बीजाणु, ठीक है, माइक्रो में छोटे थे, इसमें कैसे होते हैं आपके बड़े, तो क्या कैसे कहते हैं इसको, गुरु बीजाणु कह सकते हैं, ठीक है। कह रहा प्रत्येक मेगा स्पोरोफिल एक टफ और ओवलीफेरस स्केल तथा थिन होता है और ब्रैक्ट स्केल में, ब्रैक्ट स्केल में विभक्त रहता है। जो आपका प्रत्येक मेगा स्पोरोफिल होता है वो आपका किसमें बटा रहता है, वो आपका जो है ओबलीफेरस, यानी कि ओबलीफेरस की अगर हम बात करें तो ये कैसा हो जाएगा आपका अंडाकार स्केल, ठीक है, कैसा होता है आपका अंडाकार स्केल, ठीक है, ओ ये आ गया ओबलीफेरस, यानी कि अंडाकार स्केल्स तथा आपका थिन होता है, मतलब पतला होता है, और आपका कैसा होता है ब्रैक्ट स्केल, कैसा होता है ब्रैक्ट स्केल, ठीक है। ब्रैक्ट स्केल मतलब ये क्या होते हैं आपके हरित दल होते हैं, कैसे होते हैं हरित दल, ठीक है, इनमें आपका जो है हरित दल पाया जाता है। इन तीनों चीज़ों में जो है ये विभक्त होते हैं, बटे रहते हैं। कह रहा ओवलीफेरस स्केल के अपर साइड पर, यानी कि इसकी ऊपरी साइड पर या ऊपरी सतह पर ओव्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं ओव्यूल्स या अंडाशय जो है प्रेजेंट होते हैं। कह रहा है प्रत्येक ओव्यूल में पैरेन्काइमा सेल्स का बना हुआ न्यूसिलस सेंट्रल पोजीशन में होता है। कहाँ होता है आपका प्रत्येक ओव्यूल्स में या प्रत्येक अंडाशय की बात करें तो उसमें क्या होता है आपका एक पैरेन्काइमेटस सेल का, ठीक है, किसका पैरेन्काइमा सेल का जो है बना हुआ क्या होता है आपका न्यूसिलस होता है, ठीक है। तो ये जो आपके पैरेन्काइमा सेल्स होते हैं ये आपके ऊतक होते हैं, ठीक है, कैसे ऊतक होते हैं, ये आपके साधारण ऊतक होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं आपके साधारण ऊतक होते हैं। इनका बना हुआ क्या होता है आपका न्यूक्लियस सेंट्रल पोजीशन में होता है, कहाँ होता है सेंट्रल पोजीशन में, ठीक है, अक्ष एक्सिस में अगर हम इसको कह सकते हैं। कह रहा है जो सिंगल सिंगल इंटीग्यूमेंट द्वारा घिरा रहता है। किसके द्वारा घिरा रहता है? ये आपका सिंगल इंटीग्यूमेंट द्वारा घिरा रहता है, ठीक है। किसके द्वारा? सिंगल इंटीग्यूमेंट के द्वारा घिरा रहता है, जिसे हम क्या कहते हैं? झिल्ली कहते हैं। क्या कहते हैं? झिल्ली, यानी कि केवल ये एक ही झिल्ली द्वारा घिरा रहता है। कह रहा है इंटीग्यूमेंट यानी कि झिल्ली में एक पोर होता है। क्या होता है? पोर, जिसे माइक्रोपाइल फॉर्म हो जाता है। क्या बन जाता है? अब झिल्ली में आपका एक पोर फॉर्म बन, पोर फॉर्म हो जाता है, ठीक है। एक स्पोर का जो है निर्माण हो जाता है। कह रहा है न्यूक्लियस में मेगा स्पोर मदर सेल होती है। अब आपका जो न्यूक्लियस है इसमें क्या होगा? आपका एक मेगा स्पोर मदर सेल होगा, ठीक है। कैसा होगा? मेगा स्पोर या गुरु बीजाणु मातृ कोशिका कहते हैं। क्या कहते हैं? गुरु बीजाणु मातृ कोशिका, जो कि आपका पौधे का कैसा अंग है? मादा जनन अंग है, ठीक है। क्या है आपका? मादा जनन अंग होता है, ठीक है, जिनसे मियोसिस द्वारा, ठीक है, अब आपका दोबारा से क्या होगा? यहाँ पर दोबारा से आपका अर्धसूत्री विभाजन होगा और क्या होगा? चार मेगा स्पोर बनेंगे, वो भी कैसे होंगे आपके? अगुणित होंगे, ठीक है। कैसे होंगे? अगुणित। अब कितने बन जाएंगे आपके? मियोसिस द्वारा जो है चार मेगा स्पोर या गुरु बीजाणु बन जाएंगे, ठीक है, जो आपके कैसे होंगे? अगुणित फॉर्म में होंगे, ठीक है। केवल लोअर मोस्ट, कहाँ? Lower most mega spore functional होता है, यानी कि जो नीचे वाला आपका मेगा स्पोर होता है सबसे नीचे की सतह पर, वो कैसा होता है? फंक्शनल होता है, ठीक है, यानी कि क्रियात्मक होता है, वही आपका क्रिया करेगा। कह रहा है और फीमेल गैमेटोफाइट में डेवलप हो जाता है। अब ये जो आपका नीचे की ओर आपका होता है वो फंक्शनल होता है और यही कहाँ बन जाता है आपका? फीमेल गैमेटोफाइट में कन्वर्ट हो जाता है। किसमें? फीमेल गैमेटोफाइट में कन्वर्ट जो है हो जाता है, ठीक है। या हम कह सकते हैं ये क्या बना लेगा आपका? मादा युग्मकोद्भिद, ठीक है। क्या बना लेगा? मादा युग्मक या मादा युग्मकोद्भिद में कन्वर्ट हो जाता है, बदल जाता है। कह रहे हैं स्पोर के फॉर्मेशन से, अब आपका जो स्पोर का फॉर्मेशन हुआ है या जो बीजाणु का फॉर्मेशन हुआ है उससे आपका गैमेटोफाइटिक फेज, ठीक है, क्या होता है आपका गैमेटोफाइटिक या युग्मकोद्भिद जो अवस्था होती है वो स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। अब यहीं से आपका क्या होगा? युग्मकोद्भिद अवस्था यानी कि युग्मक का निर्माण हो गया अब आपका, ठीक है, स्टार्ट हो जाता है, या हम कह सकते हैं कि आपकी जो जनरेशन होती है वो स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट जो जनरेशन होती है आने वाली होती है वो आपकी यहाँ से स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। कहाँ से? स्पोर्स के फॉर्मेशन से। कह रहा है माइक्रोस्पोर्स विंग्ड होते हैं। कैसे होते हैं? विंग्ड, जैसे बीज पंख जैसे पाए जाते हैं, ठीक है, इस तरह के, ठीक है। ये कैसे होते हैं? विंग्ड होते हैं और माइक्रोस्पोरेंजियम में जर्मिनेट होते हैं। कहाँ होते हैं? माइक्रोस्पोरेंजियम में जो है इनका जर्मिनेशन होता है, ठीक है। ऐसा होने से मेल गैमेटोफाइट फॉर्म हो जाता है। अब क्या बन जाएगा आपका? मेल गैमेटोफाइट या नर युग्मकोद्भिद बन जाएगा, ठीक है। क्या बन जाएगा? नर युग्मकोद्भिद।
ठीक है, क्या बन जाएगा आपका? नर युग्मकोद्भिद बन जाएगा। कह रहा पॉलिनेशन, पॉलिनेशन मतलब परागण, ठीक है, परागण, ठीक है, क्या होता है? परागण से पहले मेल गैमेटोफाइट जो है चार सेल्ड स्टेज तक डेवलप्ड होता है। क्या होता है? जो आपका पॉलिनेशन है, ठीक है, उससे पहले मेल गैमेटोफाइट या मेल आपका जो युग्मकोद्भिद है या मेल युग्मक है वो क्या होता है? चार सेल स्टेज तक क्या होता है? डेवलप होता है या बढ़ता रहता है, जब तक उसकी चार सेल स्टेज नहीं हो जाएंगे। मतलब वह क्या कर लेगा, जब तक चार सेल्स नहीं बना लेगा तब तक क्या होता रहेगा, उसमें डेवलपमेंट होता रहेगा, वृद्धि होती रहेगी। कह रहा है परागण एनिमोफिलस यानी कि किसके द्वारा होता है? हवा के द्वारा होता है, ठीक है। परागण किसके द्वारा होगा? हवा के द्वारा होगा, ठीक है। कह रहा है विंग्स पॉलन ग्रेन्स को एयर में बॉन्सी प्रदान कराते हैं, ठीक है, यानी कि जो इसके विंग्स होते हैं, ठीक है, इस तरह के जो विंग्स होते हैं, यहाँ पर क्या आपका पॉलन ग्रेन है, तो इसमें जो विंग्स होते हैं या पर टाइप जो होते हैं वो क्या करते हैं? पॉलन ग्रेन यानी कि परागकण, किसको? परागकण को एयर में वंश कराते हैं या एयर में क्या कराते हैं, उसको उछालते हैं, ठीक है। जो विंग्स होते हैं वो क्या करते हैं भाई, एयर में इसको उछालने की शक्ति देते हैं या उछल जाता है, जिससे क्या होता है, माइक्रोस्पोर ओव्यूल्स के जो आपका माइक्रोस्पोर है वो कहाँ पहुंच जाता है आपका, ओव्यूल्स के माइक्रोपाइल से, ठीक है, क्या ओव्यूल्स के माइक्रोपाइल से निकलने वाले म्यूसिले म्यूसिलेजिनियस, ठीक है, क्या होता है आपका म्यूसिलेजिनियस फ्लड में एंटर्ड कर जाता है या उसमें उलझ जाता है या उसमें फंस जाता है, ठीक है। तो ऐसा हो जाता है आपका किसके साथ में, माइक्रोस्पोर के साथ में, ठीक है। तो सबसे पहले ये थोड़ा सा आपका स्ट्रक्चर दे रखा है, इसकी संरचना दे रखी है, इसको आप जान लो, उसके बाद हम इसके आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये आपकी स्ट्रक्चर है, यहाँ से कह रहा है पाइनस की लाइफ साइकिल, किसकी, पाइनस की लाइफ साइकिल, ठीक है, यहाँ तक दिख रहा है ना, ओके। चलिए थोड़ा और छोटा कर लेते हैं इसको, अब इससे छोटा ये नहीं होने वाला, ठीक है। तो बस यहीं तक आपको दिखता होगा। सबसे नीचे में, नीचे में आपका लिखा है डेवलपिंग एम्ब्रियो, ठीक है, जो कि आपको दिखाई देता होगा, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो ये आपकी जो आ, कहानी स्टार्ट है, ठीक है, किसकी, पाइनस की, ठीक है, P I N U S, ठीक है। तो पाइनस की लाइफ साइकिल है पीढ़ी एकांतरण, ठीक है, एन में जो पीढ़ी एकांतरण होता है मतलब नई जनरेशन जो आती है वहां तक की पूरी कहानी क्या कहलाती है, पीढ़ी एकांतरण कहलाती है। तो इसमें जो कहानी है वो शुरू कहाँ से होती है, ये आपका क्या है, ये आपका जो है मान लो क्या है आपका, ये पाइनस का पौधा है, क्या है आपका, ये पाइनस का एक पौधा है, ठीक है। कहानी आपकी यहाँ से शुरू होगी। ये पौधा जो है पूरी तरह से मेच्योर है, परिपक्व है। इसमें क्या है आपका, एक मेल कोन है, दूसरा कैसा आपका फीमेल कोन, ठीक है। क्या होता है, एक मेल कोन होता है और एक फीमेल कोन होता है। तो ऐसे पौधे आपके क्या क्या कहलाते हैं जिसमें मेल और फीमेल दोनों तरह के जो है पुष्प पाए जाते हैं, वो क्या कहलाते हैं आपके मोनोइसियस। क्या कहलाते हैं, मोनो मोनोइसियस, या इनको कहते हैं द्विलिंगी। क्या कहते हैं, द्विलिंगी, ठीक है, या उभयलिंगी कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, उभय लिंगी कहलाते हैं। तो ये पौधा कैसा है आपका, उभयलिंगी है, ठीक है। इसमें क्या है आपका, एक मेल कोन है, दूसरा कैसा है, फीमेल कोन, ठीक है। तो ये आपका जो है क्या है आपका फीमेल कोन है, ठीक है, और ये क्या है आपका मेल कोन है, ठीक है। तो इस तरह से इसमें दोनों जो है नर जनन अंग, ओ सॉरी जनन अंग प्रेजेंट है। तो अब अगर हम बात करें मेल कोन की, तो मेल कोन क्या करता है अभी, इसमें क्या भरा रहता है, एक मेगा स्पोरोफिल। क्या होता है, मेगा स्पोरोफिल। इसी तरह से मेल कोन में क्या होता है आपका माइक्रो स्पोरोफिल, ठीक है। क्या होता है, माइक्रो स्पोरोफिल। मेगा स्पोरोफिल में आपके कैसे पाए जाते हैं, गुरु बीजाणु पाए जाते हैं, ठीक है। माइक्रो स्पोरोफिल में आपके क्या होता है, लघु बीजाणु पाए जाते हैं, मतलब छोटे छोटे स्पोर्स जो इसमें बने रहते हैं, ठीक है, छोटे छोटे स्पोर्स। इसमें आपके थोड़े बड़े स्पोर्स बने रहते हैं, इसलिए इसको माइक्रो स्पोर कहते हैं, इनको क्या कहते हैं, मेगा स्पोर कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ से जो आपका मेगा स्पोरोफिल है, ये क्या करता है, मेगा स्पोरोफिल कह रहा है an ovule with ovulous scale, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, एक अंडाणु होगा जो कि कैसा होगा आपका, अंडाकार आकृति में फंसा रहेगा, ठीक है। किसमें फंसा रहता है आपका, इसमें जो है आपका लिखा है ओव्यूलिफेरस, ये आपका क्या है, अंडाकार स्केल होता है। इसमें आपका क्या पाया जाता है, एक ओव्यूल्स पाया जाता है, ठीक है, अंडा पाया जाता है, ठीक है। और आपका जो माइक्रोस्पोर है, माइक्रोस्पोरोफिल है, इसमें क्या होता है, कह रहा है माइक्रोस्पोर मदर सेल, इसमें क्या होते हैं माइक्रोस्पोर मदर सेल्स, ये आपके लघु बीजाणु मातृ कोशिका होती है। क्या होती है, इस तरह से ये जो बनी है आपकी छोटी छोटी, इनको कहते हैं लघु बीजाणु मातृ कोशिका, ठीक है। यानी कि यही आपकी जो है पीढ़ी एकांतरण में भाग लेती हैं, ठीक है। तो ये आपके क्या होंगे, अब ये जो आपका था, ये जो आपका था, ठीक है, ओवुलिफेरस स्केल, इसमें क्या था आपका ओव्यूल, ठीक है। अब ये आपका कहाँ पहुंच गया, इस ये आपका आ गया ओव्यूल, ठीक है। तो ये क्या आपका मेगा स्पोर मदर सेल, अब ये किसमें कन्वर्ट हो गया आपका मेगा स्पोर मदर सेल में बन गया, ठीक है। या इसको कहेंगे गुरु बीजाणु, ठीक है, मातृ कोशिका। क्या कहेंगे, गुरु बीजाणु मातृ कोशिका। और ये क्या आपका लघु बीजाणु मातृ कोशिका है, ठीक है। तो ये जो इतनी कहानी हुई है यहाँ से यहाँ तक की, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक की जो आपकी कहानी हुई है, ये कैसा आपका, ये आपकी है स्पोरोफाइटिक जनरेशन, और ये क्या है टू एन, यानी कि दो गुणन, ठीक है। कैसा है, स्पोरोफाइटिक जनरेशन है, और कैसा है आपका दो गुणन है, ठीक है।
अब इसमें क्या हो जाता है भाई, ये रिडक्शन डिवीजन हो जाता है। तो ये आपका क्या था, मेगा स्पोर मदर सेल, और ये क्या आपका था, माइक्रोस्पोर मदर सेल, ठीक है। तो मेगा स्पोर मदर सेल से आपका क्या बन गया, एक मेगा स्पोर बन गया, और microspore mother cell, mother cell से क्या बन गया आपका, एक इस तरह की संरचना बन गई, ठीक है, जिसे कहते हैं टेट्रेड। क्या कहते हैं, टेट्रेड जिसे कहते हैं, चतुष्फलक जिसे कहते हैं, ठीक है, ऑफ माइक्रोस्पोर, ठीक है। तो ये टेट्रेड किसका है, माइक्रोस्पोर का टेट्रेड है। और इधर आप थोड़ा आगे बढ़ोगे, ठीक है, मेगा स्पोर से क्या बन जाएगा, ये आपका बन जाएगा, ठीक है। इसमें क्या है, आपका जो न्यूक्लियस है वो कैसा हो गया, न्यूक्लियर स्टेट, ठीक है, फ्री न्यूक्लियर स्टेट। तो आपका जो न्यूक्लियस था वो कैसी तरह, वो क्या हो गया, पूरी तरह से डिफ्यूज हो गया यहाँ पर, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। तो इसमें अब आपका न्यूक्लियस नहीं है। नेक्स्ट अगर आप आगे बढ़ोगे, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो विंग्ड टाइप स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, ठीक है, इसमें क्या है आपका माइक्रोस्पोर, ठीक है, क्या है आपका माइक्रोस्पोर, जो कि कैसा होता है, विंग्ड टाइप होता है, ठीक है, विंग्ड होते हैं, इनमें जैसे पंख जैसे पाए जाते हैं उस तरह की संरचना जो है इनमें ये पाई गई है, ठीक है। और इधर अगर हम बात करें मेगा स्पोर्स की, तो ये क्या बन जाएगा आपका फीमेल गैमेटोफाइट। अब ये क्या हो गया, फीमेल युग्मक हो गया, ठीक है, क्या हो गया, फीमेल युग्मक, ठीक है। यहाँ थोड़ा आप और आगे बढ़ोगे तो ये संरचना आपको दिखाई दे रही है, तो इसमें क्या हो जाएगा आपका, ये आपका हो जाएगा जर्मिनेटिंग पॉलन ग्रेन, ठीक है। यहाँ पर क्या हो रहा है, जो आपका पॉलन ग्रेन है या परागकण है वो कैसा हो रहा है, जर्मिनेट हो रहा है, ठीक है, कैसा हो रहा है, जर्मिनेट हो रहा है। अभी ये आपका कहाँ जाएगा, दूसरा क्या है, मेच्योर ओव्यूल्स। अब आपका जो ओव्यूल्स था, ठीक है, क्या था, ओव्यूल्स था, वो कैसा हो गया आपका, मेच्योर हो गया, ठीक है, कैसा हो गया आपका, मेच्योर, यानी कि परिपक्व हो गया, ठीक है। अब ये कैसा हो गया आपका, परिपक्व हो गया। नेक्स्ट आपका यहाँ से क्या मिल जाएगा आपको, अब यहाँ से आपको मिलेगा जर्मिनेटिंग जो जर्मिनेटिंग जो आपका पॉलन ग्रेन है, ये क्या देगा आपको, स्पर्म, ठीक है, क्या मिलेगा यहाँ से आपको, स्पर्म मिलेगा, कुछ इस तरह की संरचना, ठीक है, जिसमें आपका क्या होगा, न्यूक्लियस भी पाया जाएगा। अब ये जो आपका मेचर ओव्यूल था, मेचर ओव्यूल से क्या बन जाएगा आपका, एक आर्किगोनियम, ठीक है, इस तरह की संरचना आपकी क्या बन जाएगी, आर्किगोनियम, ठीक है। आर्किगोनियम से क्या मिलेगा आपको, एक एग मिलेगा, ठीक है, क्या मिलेगा आपको, एक एग मिलेगा। और यही एग स्पर्म के साथ में क्या कर जाएगा, फर्टिलाइजेशन कर जाएगा, ठीक है। ये जो एग है आपका, ठीक है, कहाँ से मिला है आपको, मेगा स्पोर मदर सेल से मिला है। और ये जो आपका स्पर्म है ये कहाँ से मिला है आपको, माइक्रोस्पोर मदर सेल से मिला है, ठीक है। अब ये दोनों आपस में क्या क्या कर जाएंगे, इन दोनों में हो जाएगा फर्टिलाइजेशन। क्या हो जाएगा भाई, एग और स्पर्म दोनों में क्या हो जाएगा, फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बन जाएगा, एक जाइगोट बन जाएगा या आपका युग्मक बन जाएगा। क्या बन जाएगा, युग्मक बन जाएगा, ठीक है, जाइगोट।
जाइगोट थोड़ा और आगे बढ़ेगा तो क्या हो जाएगा, ये थोड़ा डेवलप हो जाएगा, तो कहेंगे इसको डेवलपिंग एम्ब्रियो, यानी कि जो भ्रूण है उसका क्या हो रहा है, विकास हो रहा है, ठीक है। भ्रूण का क्या हो रहा है, इसमें थोड़ी सी वृद्धि हो रही है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा और आपका जो है बड़ा हो जाएगा। नेक्स्ट ये दो स्टेप हैं किसकी, डेवलपिंग, डेवलपिंग एम्ब्रियो की, यानी कि इसमें क्या है, भ्रूण का जो है परिवर्धन हो रहा है। नेक्स्ट इसके बाद अगर हम बात करें तो ये क्या बन जाएगा, ये आपकी जो संरचना होगी ये आपका एम्ब्रियो बन जाएगा, यानी कि आपका भ्रूण बन जाएगा पूरी तरह से। अब ये भ्रूण थोड़ा और परिवर्तन होगा इसमें, ठीक है, तो क्या बन जाएगा, ये जर्मिनेटिंग सीड, यानी कि बीज का क्या हो गया यहाँ पर अंकुरण हो गया, ठीक है। जो आपका एम्ब्रियो था अब ये किसमें कन्वर्ट हो गया, जर्मिनेटिंग सीड, या बीज का यहाँ पर क्या हो गया आपका अंकुरण हो गया, ठीक है। तो ये आपका जो है बीज है और यहाँ से ये क्या है, बीज का भी, ये बीज का अंकुरण है, ठीक है, इस तरह से। तो ये हो गया क्या आपका बीज का अंकुरण, ठीक है। कह रहा है branch of mature Pinus plant, ठीक। तो ये जो आपकी शाखा है ये क्या है, ये वाली शाखा और ये वाली शाखा, ये क्या है, जो आपका पाइनस प्लांट है उसकी मेच्योर ब्रांचेस हैं, ठीक है। कैसी हैं, मेच्योर ब्रांचेस हैं। तो इस तरह से यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपका सीड जर्मिनेट हो जाएगा, ठीक है। तो यही पीढ़ी यानी कि यहाँ से, कहाँ से, यहाँ से लेकर घूम के लौट के दोबारा से यहाँ तक आने की व्यवस्था क्या कहलाती है, इसी को कहते हैं पीढ़ी एकांतरण। क्या कहते हैं, पीढ़ी एकांतरण कहते हैं, ठीक है। यानी कि हमको एक पौधे से एक नया पौधा मिल गया, ठीक। तो क्या कहलाएगा ये, पीढ़ी एकांतरण कहलाएगा, ठीक है। जो कि हमने किसमें जाना था, पाइनस में, ठीक। तो ये कहाँ पर आ जाता है, जो आपका माइक्रोपाइल में इंटैक्ट हो जाता है या चिपक जाता है, ठीक है। कौन, जो आपका माइक्रोस्पोर था, ठीक है, वो कहाँ आ गया आपका, भाई माइक्रोपाइल से निकलने वाले म्यूसिलेजिनियस फ्लूइड या आपका म्यूसिलेजिनियस पदार्थ जो आपका कैसा होता है, चिपचिपा पदार्थ होता है, ठीक है। कैसा होता है, चिपचिपा पदार्थ होता है, इसमें एंटैक्ट कर जाता है, एंटैक्ट कर जाता है यानी कि उलझ जाता है, ठीक है, उसमें फंस जाता है आपका माइक्रोस्पोर। कह रहा है कुछ समय बाद फ्लड के साथ पॉलन ग्रेन, यानी कि अब कुछ समय बाद, ठीक है, जब वो उसमें आके फंस गया, उलझ गया, उसके कुछ समय बाद जो आपका पराग कण होते हैं, ठीक है, पराग कण जिन्हें माइक्रोस्पोर्स कहते हैं, ओव्यूल में सक कर लिए जाते हैं, ठीक है। अब आपका जो ओव्यूल था या अंडाशय था या आपका, उसमें क्या कर लिए जाते हैं, उसमें आपके जो है सक कर लिए जाते हैं, ठीक है, इस तरह से। अब यहाँ पर जो आ गए थे आपके परागकण, ठीक है, माइक्रोस्पोर्स, वो क्या होते हैं, अब ओव्यूल्स द्वारा क्या कर लिए जाते हैं, इसके द्वारा जो है सक कर लिए जाते हैं, यानी कि नीचे को ये जाने लगते हैं। अब कह रहा है और माइक्रोपाइल बंद हो जाता है, और आपका जो है माइक्रोपाइल है वो कैसा हो जाता है, अब आपका बंद हो जाता है, यानी कि माइक्रोस्पोर्स नीचे पहुंच गए और माइक्रोपाइल कैसा हो जाएगा, बंद हो जाएगा। कह रहा है ओव्यूल में पॉलन ग्रेन से पॉलन ट्यूब तक जो आपके परागकण होते हैं, ठीक है, परागकण से लेकर कहाँ तक, पराग ट्यूब तक क्या होता है, फॉर्मेशन होता है, ठीक है। क्या होता है, पराग ट्यूब का एक फॉर्मेशन होता है, ठीक है। किस तरह से होता है, कुछ इस तरह की जो है संरचना ये होती है।
ठीक है। तो इसमें आपके ये परागकण होते हैं, तो यहाँ से कुछ इस तरह की संरचना का जो है फॉर्मेशन होता है, ठीक है, परागकण का, ठीक है। पराग ट्यूब का, ट्यूब का फॉर्मेशन होता है, कह रहा है जिसमें पाँच सेल्स होती हैं। कितनी सेल्स होती हैं इसमें? आपकी पाँच कोशिकाएँ जो पाई जाती हैं। कह रहा है बॉडी सेल से दो नॉन फ्लैजिलेट, ठीक है, बॉडी सेल से दो नॉन फ्लैजिलेट यानी कि जिनमें फ्लैजिला नहीं पाए जाते, ठीक है, फ्लैजिला नहीं पाए जाते, यानी कि फ्लैजिला आपकी कुछ इस तरह की संरचनाएँ होती है जो क्या करती हैं, उस जीवाणु को क्या करती हैं, गति करने में सहायता करती हैं, ठीक है, उन्हें फ्लैजिला कहते हैं, ठीक है। कह रहा है मेल गैमीट का फॉर्मेशन होता है, ठीक है, दो नॉन फ्लैजिलेट मेल गैमीट का फॉर्मेशन यहाँ पर क्या होगा, हो जाएगा, ठीक है, दो आपके मेल गैमीट जो है बन जाएँगे। कह रहा है फीमेल गैमीटोफाइट का फॉर्मेशन मेगा स्पोरेंजियम में मेगा स्पोर्स के जर्मिनेशन से होता है। अब जो आपका फीमेल गैमीटोफाइट है या फीमेल या आपका मादा युग्मक है, ठीक है, उसका फॉर्मेशन कहाँ होता है, मेगा स्पोरेंजियम में, जहाँ आपके मेगा स्पोर भरे रहते हैं, ठीक है, मेगा स्पोर्स के जर्मिनेशन से जब वो आपके मेगा स्पोर जर्मिनेट कर जाते हैं तब जाके आपका क्या होता है भाई, फीमेल जर-, फीमेल गैमीटोफाइट का फॉर्मेशन हो जाता है। कह रहा है प्रत्येक मेगा स्पोर में पहले फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होता है। फ्री न्यूक्लियर डिवीजन मतलब उसके अंदर जो न्यूक्लियर होता है वो कैसा हो जाता है आपका, फट जाता है, ठीक है, कैसा हो जाता है, इस तरह से जो है फ्री न्यूक्लियर डिवीजन हो जाता है। और बाद में वाल फार्म, वाल फॉर्मेशन से सेलुलर एंडोस्पर्म बनता है। क्या बनता है, सेलुलर एंडोस्पर्म जो है बनता है। कह रहा है एंडोस्पर्म के अपर साइड पर यानी कि ऊपरी सतह पर कह रहा है दो से तीन, अ, दो से तीन आर्किगोनिया डेवलप हो जाती है, दो से तीन आर्किगोनिया का निर्माण हो जाता है। और प्रत्येक आर्कोगोनिया में आठ सेल नेक होती हैं। क्या होती हैं, उसमें आठ कोशिकाओं की जो है एक नेक पाई जाती है। कितने कोशिकाओं की, आठ कोशिकाओं की एक नेक जो है उसमें पाई जाती है, ठीक है, किसमें, आर्किगोनिया में। लेकिन नेक कैनाल सेल, लेकिन जो आपका क्या है नेक में जो कैनाल सेल्स होती है वो कैसी होती है, एब्सेंट होती है, ठीक है। कैनाल सेल्स कैसी होती है नेक में आपकी, एब्सेंट होती है, यानी कि नहीं पाई जाती है। पॉलिनेशन के लगभग एक वर्ष बाद फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, कह रहा है पॉलिनेशन के यानी कि पराग, परागण के बाद कम से कम एक साल बाद इनमें क्या होता है, फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक है, क्या होता है, फर्टिलाइजेशन या निषेचन लगभग एक साल बाद। कह रहा है पॉलिन ट्यूब के बस्ट होने से, अब आपका जो पॉलिन ट्यूब बना था इसके बस्ट होने से, ठीक है, या इसके टूटने से स्पर्म एग से फ्यूज होकर जाइगोट का फॉर्मेशन करता है। अब इसके जो स्पर्म था वो प-, किससे टूटकर, पॉलन ट्यूब जब इसका बस्ट हो जाता है तो यहाँ से क्या निकलता है आपका, स्पर्म निकलता है। और स्पर्म किससे फ्यूज करेगा आपका, एग से फ्यूज करेगा, ठीक है, किससे, एग से फ्यूज होकर क्या बनाएगा, ये जाइगोट बना लेगा, ठीक है, या ऊस्पोर का निर्माण कर लेगा।
इसके बाद कह रहा है क्लीवेज पॉली एम्ब्रियो, पॉली एम्ब्रियोनी द्वारा एक से अधिक एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है। अब यहाँ पर जो क्लीवेज पॉली एम्ब्रियोनी होगा इसके द्वारा कह रहा है एक से अधिक एम्ब्रियो, भाई पॉली एम्ब्रियोनी का मतलब ये होता है कि एक से अधिक एम्ब्रियो बनना, ठीक है। तो एक से अधिक एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हो सकता है, लेकिन केवल नर, केवल एक एम्ब्रियो मेच्योर होता है। भाई एम्ब्रियो आपके कितने भी बन जाए लेकिन मेच्योर कितना होगा, कह रहा है केवल एक ही एम्ब्रियो जो मेच्योर होता है या परिपक्व होता है। कह रहा है एम्ब्रियो का डेवलपमेंट कहाँ होता है, मेरोब्लास्टिक में। कहाँ होता है, मेरोब्लास्टिक में भी एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है, ठीक है। कह रहा है मेच्योर एम्ब्रियो में एक आपका क्या होता है, हाइपोकोटाइल, ठीक है, क्या होता है, हाइपोकोटाइल, जो कि आपका आठ से चौदह तक कोटिलडॉन्स तथा एक इपो, एक एपिकोटिल होता है। क्या होता है, आठ से चौदह तक। कितना जो आपका हाइपोकोटिलडॉन, हाइपोकोटिल होता है वो कितना होता है, एक से चौदह तक, ठीक है, ओ सॉरी आठ से चौदह तक कोटिलडॉन्स तथा आपका एक से एक क्या होता है आपका एपिकोटिल होता है। क्या होता है आपका, एक एपिकोटिल होता है। कह रहा है प्रो एम्ब्रियो, जो एम्ब्रियो से पहले की कंडीशंस होती है वो क्या होता है, सिक्सटीन सेल, यानी कि सोलह सेल्स का लगभग जो है बना होता है, जो सेल के चार टीयर्स में डिफरेंशिएटेड होता है, ठीक है। किसमें होता है, सेल के चार, चार टीयर्स में जो है डिफरेंशिएट होता है, ठीक है। ये सेल है तो ये कितने सेल्स, कितने में होगा, चार जो है सेल्स में चार टीयर में बटा रहेगा, one tier, two tier, third और ये आपका क्या हो गया फोर्थ, ठीक है। और चारों में आपके चार चार सेल्स पाई जाएंगी तो कितनी हो जाएंगी आपकी सिक्सटीन सेल हो जाएंगी, ठीक है। कह रहा है मेच्योर सीड में एम्ब्रियो एंडोप्लाज्म में एम्बेडेड होता है। जो आपके मेच्योर सीड होते हैं या आपके परिपक्व बीज होते हैं उनमें क्या होता है, जो आपका एम्ब्रियो है वो कहाँ रहता है आपका, वो आपका एंडोस्पर्म में एम्बेडेड रहता है, ठीक है। कहाँ रहता है अभी, एंडोस्पर्म में एम्बेडेड या अंतर्निहित रहता है। क्या करता है, अंतर्निहित रहता है, ठीक है। किसमें अंतर्निहित रहता है, एंडोस्पर्म में। कह रहा है न्यूक्लियस थिन लेयर में रिड्यूस हो जाता है। अब आपका जो न्यूक्लियस था वो कहाँ पर क्या हो जाएगा उसका, वो एक थिन लेयर में जो है बदल जाएगा। कह रहा है मेच्योर होने पर कोन स्केल्स श्रिंक तथा सेपरेट हो जाते हैं। जब आपका जो न्यूक्लियस है वो कैसा हो जाता है, मेच्योर हो जाता है, ठीक है। मे-, मेच्योर होने पर जो कोन से, कोन स्केल्स है वो कैसी हो जाती है, श्रिंक या सिकुड़ जाती है, या आपकी कैसी हो जाती है, सेपरेट हो जाती है, अलग हो जाती है, ठीक है, श्रिंक होकर। कह रहा है सीड फीमेल कोन से डिस्पर्स हो जाता है। क्या हो जाता है, डिस्पर्स हो जाता है या फैल जाता है। क्या हो जाता है, फैल जाना क्या कहलाता है, डिस्पर्स, ठीक है।
तो जब आपका सीड जो है वो फीमेल कोन से क्या हो जाता है, डिस्पर्ज हो जाता है या फैल जाता है, तो सीड का जर्मिनेशन क्या होता है, एपिजेलियल मेथड से होता है। किससे होता है अभी? सीड का जो जर्मिनेशन है वो कौन से मेथड से होगा, एपिजेलियल मेथड से होगा, ठीक है। तो एपिजेलियल मेथड की अगर हम बात करें तो आपका जो एपिजेलियल मेथड है तो ये एक ऐसा मेथड होता है जिसमें आपका जो जर्मिनेशन होता है वो कहाँ होता है, जमीन के या धरती के ऊपर होता है। कहाँ होता है भाई? जमीन के ऊपर, ठीक है, जमीन के ऊपर, ऊपर, ठीक है, जमीन के ऊपर, ठीक है। तो जमीन के ऊपर जो जर्मिनेशन होता है सीड का वो कैसा होता है आपका, एपिजेलियल मेथड से होता है, ठीक है। जैसे इस तरह का आपका जो जर्मिनेशन है सीड का वो किसमें पाया जाता है, जैसे आपको कपास में देखने को मिल जाएगा, ठीक है, किसमें मिल जाएगा आपको, कपास में देखने को जो है इस तरह का जर्मिनेशन मिल जाता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कह रहा है और सीडलिंग विकसित हो जाते हैं, क्या हो जाते हैं, और आपका जो सीडलिंग है वो कैसा हो जाता है, विकसित हो जाता है, मतलब सीड अब आपका पूरी तरह से विकसित हो गया है, ठीक है। जो सीड का जर्मिनेशन है उसे सीडलिंग कहते हैं। अब वो कैसा हो जाता है, विकसित हो जाता है, यानी कि थोड़ा बड़ा हो जाता है, ठीक है, बीज जम जाता है। इस प्रकार पाइनस की लाइफ साइकिल में आपका क्या होता है, स्पोरोफाइटिक तथा गैमीटोफाइटिक फेसिस का क्या होता है, अल्टरनेशन ऑफ जर्मिनेशन स्पष्ट रूप से प्रेजेंट रहता है, ठीक है। किस कौन सी फेज का, स्पोरोफाइट और गैमीटोफाइट, यानी कि इसमें क्या होता है आपका बीजाणु क्या होता है आपका और युग्मक, ठीक है, यानी कि इसमें दोनों तरह की जो फेसेस पाई जाती है, बीजाणु और युग्मक, ठीक है, बीजाणु का फॉर्मेशन होता है और युग्मक का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो इस तरह से ये कह रहा है कि आपका जो सीड कोन है वो डिस्पर्स हो जाते हैं, और इस प्रकार की पाइनस की लाइफ साइकिल में जो आपका स्पोरोफाइटिक होता है, ठीक है, क्या होता है, स्पोरोफाइटिक और गैमीटोफाइटिक फेसेस का अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन रूप स्पष्ट रूप से प्रेजेंट रहता है, ठीक है, यानी कि पीढ़ी का अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन स्पष्ट रूप से। अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन की अगर हम बात करें तो आपका ये हो जाएगा पीढ़ी का विकल्प जिसे कहते हैं, ठीक है, पीढ़ी का विकल्प, यानी कि ये विकल्प जो है पाइनस में पाया जाता है, ठीक है, कौन सा, स्पोरोफाइटिक और गैमीटोफाइटिक फेज, ठीक है, इन दोनों अवस्थाओं का जो है पीढ़ी का विकल्प जो है इसमें किसमें, पाइनस में पूरी तरह से स्पष्ट रूप से प्रेजेंट रहता है, ठीक है। तो ये तो था आपका पाइनस में पीढ़ी एकांतरण, क्या था, पाइनस में पीढ़ी एकांतरण। ये आपका क्या था, नामांकित चित्र की सहायता से पाइनस के जीवन चक्र का वर्णन, ठीक है, नामांकित चित्र की सहायता से पाइनस के, पाइनस का जीवन चक्र, ठीक है, या लाइफ साइकिल, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.